मॉर्निंग ऑल ऑफ यू हम अपना पार्ट बारह क्रिया करेंगे। तो देखिए हम क्रिया में क्या क्या पढ़ेंगे। इस अध्याय में हम पढ़ेंगे क्रिया, धातु, रचना के आधार पर क्रिया के भेद, रूढ़ क्रिया, यौगिक क्रिया यौगिक क्रिया के भेद, प्रेरणात्मक क्रिया, संयुक्त क्रिया, अनुकरणात्मक क्रिया, पूर्वकालिक क्रिया, नाम धातु, कर्म के आधार पर क्रिया के भेद, अकर्मक क्रिया, सकर्मक क्रिया, मुख्य और गौण कर्म। ये हम पढ़ेंगे इस चैप्टर में। क्रिया क्रिया का अर्थ है काम। क्रिया या तो स्वयं होती है या की जाती है। क्रिया का मतलब क्या है? काम। और काम क्या है? या तो खुद करते हैं हम या या वो अपने आप हो जाता है या किसी से करवाते हैं, है ना? सूरज निकल रहा है, वर्षा हो रही है, ये जो काम है ये अपने आप होते हैं, हम नहीं करते इसे। बादलों में बिजली चमक रही है। रवि ने पत्र लिखा, वह आज बाजार जाएगा, बच्चे अपने घर चले गए। तो ये क्या है? हमारी क्रिया है। देखिए इसमें जाएगा, रहा है, निकल रहा है, निकलना, वर्षा हो रही है, होना, पत्र लिखा, लिखा, लिखना क्या है? ये सब क्रिया है। वाक्य में जिस शब्द से किसी काम का करना या होना पता चलता है उसे क्रिया कहते हैं। वाक्य के जिस शब्द से यह पता चले कि ये काम हो रहा है या किया जा रहा है तो ये क्या कहलाता है? क्रिया कहलाता है वो शब्द। क्रिया के बिना कोई वाक्य नहीं बनता। क्रिया के बिना आप देखेंगे कि कोई भी वाक्य नहीं बनेगा। वाक्य में क्रिया का महत्व सबसे अधिक होता है। जो वाक्य होता है उसमें क्रिया का बहुत ज़्यादा महत्व होता है। फिर देखिए धातु। निम्नलिखित शब्दों को ध्यान से देखिए। लिखता, लिखते, लिखती, लिखेगा, लिखेगी, लिखेंगे, लिखूंगा, लिखा, लिखे, लिखो, लिखे। इन सभी शब्दों में लिख आया है। इस प्रकार ये सभी शब्द लिख से बने हैं। इन सभी शब्दों में क्या है? लिख ज़रूर आया है। तो इन सभी शब्द, ये सभी शब्द किससे बने हैं? लिख से। यह क्रिया का मूल रूप है, यही धातु है। यानी ये जो क्रिया का मूल रूप क्या है? लिख। क्रिया के मूल रूप को हम क्या कहते हैं? धातु कहते हैं। ठीक है। क्रिया के प्रत्येक रूप में धातु होती है। क्रिया के जितने भी रूप हैं उन सब में क्या होता है? कोई ना कोई धातु ज़रूर होती है। क्रिया विकारी शब्द है। विकारी शब्द यानी कि प्रयत्नशील, हम इसको बदल भी सकते हैं। ये वचन, लिंग वगैरह के हिसाब से बदल जाता है। क्रिया के भेद। क्रिया के भेद दो आधारों पर किए गए हैं। क्रिया को दो आधारों पर बांटे गए हैं। पहला है उसमें रचना के आधार पर। रचना के आधार पर क्रिया को बांटे गए, बांटा गया है। कितने भागों में है देखिए, रूढ़ क्रिया और यौगिक क्रिया। रूढ़ क्रिया क्या होती है? जो क्रिया एक ही धातु से बनती है वह रूढ़ क्रिया कहलाती है। जैसे अगर कोई भी क्रिया एक ही धातु से बनेगी तो वह रूढ़ क्रिया कहलाएगी। जैसे उसने आज खाना खाया, मोहन स्कूल गया, मैंने उसे बाजार में देखा।
सेकंड है हमारा यौगिक क्रिया। जो क्रिया एक से अधिक धातुओं से बनती है, वह यौगिक क्रिया कहलाती है। जैसे, वे दिल्ली से चल पड़े, मेरा बटुआ कहीं गिर गया, पापा ने मेरी प्रार्थना स्वीकार कर ली। तो देखिए, इस वाले में क्या था, सिर्फ एक रूट एक ही क्रिया मूल शब्द से बना था, एक ही धातु से बना था, खाना से, गया से, है ना, और ये देख से। और इसमें देखिए चल पड़े, ये एक से अधिक से बना है, इसमें दो मूल शब्द हैं, तो इसी वजह से ये क्या है, यौगिक क्रिया है। ठीक है, यौगिक क्रिया के भी पांच भेद हैं, जिसे हम अगली क्लास में पढ़ेंगे। आपको क्या करना है, क्रिया की डेफिनेशन, एक एग्जाम्पल, फिर धातु की डेफिनेशन, फिर एग्जाम्पल, क्रिया के भेद कितने होते हैं, दो, ये दे रखा है रचना के आधार पे, ये लिखना है, इसके डेफिनेशन और एक एक एग्जाम्पल लिखना है। ठीक है, अभी आपको सिर्फ इतना ही करना है। Thank you all of you for listening me. आपको वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना है और बेल आइकन दबाना ना भूलें।